Hello everyone, welcome to my channel CAIIB with Ashok. Friends, आज हम BFM के MODULE A में CHAPTER 7 करेंगे। तो फ्रेंड्स, ये चैप्टर बेसिकली EXIM BANK और उसका रोल क्या होता है, FEMA की गाइडलाइन और FEDAI की गाइडलाइन और RBI की गाइडलाइन क्या है इंटरनेशनल बिजनेस से रिलेटेड, तो उन्हीं के बारे में फ्रेंड्स ये चैप्टर है। तो इस, इस लेक्चर में फ्रेंड्स हम केवल EXIM BANK क्या होता है, उसका वेरियस रोल या फंक्शन क्या होते हैं उसके बारे में पढ़ेंगे फ्रेंड्स। ओके, तो स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। देखिए EXIM BANK क्या होता है फ्रेंड्स, तो EXIM BANK जो है फुल फॉर्म इसका होता है friends EXIM, X I M bank, इसको ऐसे लिखा गया है एक्चुअल में। एक्स का मतलब होता है एक्सपोर्ट फ्रेंड्स, I am का मतलब होता है इम्पोर्ट। ओके, तो ये export import bank of India है ना। एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट के बिजनेस को बढ़ावा देने के लिए जिस बैंक को इस्टेब्लिश किया गया था उसे ही फ्रेंड्स EXIM BANK के नाम से जाना जाता है। और ये कब इस्टेब्लिश हुआ था? ये 1981 में, 1981 में इस्टेब्लिश हुआ था। इसके लिए जो है export import bank of India act 1981 आया था, 1981। Export import bank of India act, government of India जो है एक्ट लेकर आई थी, export import bank, export import bank of India act लेकर आई थी। कब लेकर आई थी फ्रेंड्स? तो 1981 में लेकर आई थी, जिसके जरिए EXIM BANK की इस्टेब्लिशमेंट हुई थी। एक्चुअली ज़रूरत ये थी कि मतलब, अ, हमारी इकोनॉमी को ग्रो करने के लिए ज़रूरत थी कि हमारा एक्सपोर्ट जो है वो बढ़े, जो गुड्स हम प्रोड्यूस करते हैं वो बढ़े, और साथ ही साथ हम विदेशों से नई नई टेक्नोलॉजी को भी इंपोर्ट करें ताकि हम अच्छे अच्छे प्रोडक्ट को प्रोड्यूस कर सकें। तो उसी पर्पज़ के लिए बेसिकली फ्रेंड्स EXIM BANK की इस्टेब्लिशमेंट हुई थी। अब EXIM BANK बेसिकली करता क्या है, जो, जो भी लोग मतलब इंपोर्ट या एक्सपोर्ट के बिजनेस में जुड़े हुए हैं उनको ये, अ, फाइनेंशियल असिस्टेंस मतलब, अ, लोन वगैरह प्रोवाइड करेगा, प्लस सर्विसेज अगर कोई हेल्प की भी ज़रूरत है तो वो भी प्रोवाइड करेगा, और लॉन्ग टर्म बेसिस पर अगर किसी को फाइनेंशियल लोन चाहिए तो उसके लिए ये लोन प्रोवाइड करता है। ओके फ्रेंड, तो EXIM BANK बेसिकली क्या करता है, इंपोर्ट और एक्सपोर्ट के बिजनेस में जो भी एंटिटी लगी हुई है, जो भी कंपनियां, जो भी लोग लगे हुए हैं, उनको अगर फाइनेंशियल असिस्टेंस की ज़रूरत है तो वो प्रोवाइड करेगा। अगर उनको कोई और हेल्प चाहिए, जैसे विदेशों में उनको अपना, अ, बिजनेस इस्टेब्लिश करने के लिए कोई हेल्प चाहिए, कोई जानकारी चाहिए, कोई कंसल्टेशन चाहिए, तो वो सारी जानकारी जो है EXIM BANK अवेलेबल करवाता है फ्रेंड्स। ओके, तो अगर हम कहें तो बेसिकली जो है ये एक कैटलिस्ट, उत्प्रेरक का काम करता है। It act as catalyst and key player है in the promotion of cross border trade and investment. जो क्रॉस बॉर्डर मतलब कि दो, दो देशों के बीच में जो, जैसे इंडिया और फ्रांस हो गया, इंडिया अमेरिका हो गया, इंडिया यूके हो गया, तो जो क्रॉस बॉर्डर मतलब एक देश से दूसरे देश के बीच में जो व्यवसाय या व्यापार होता है, ट्रेड व्यवसाय होता है या इन्वेस्टमेंट करते हैं, वहाँ के लोग हमारे देश में, हमारे देश के लोग उनके देश में जो इन्वेस्टमेंट करते हैं, उसके लिए की प्लेयर का काम करता है कौन? EXIM BANK, export import bank of India हमारा की प्लेयर का काम करता है। तो बेसिकली फ्रेंड्स इसे कैटलिस्ट कहते हैं, कैटलिस्ट कहते हैं, उत्प्रेरक का काम करते हैं। मतलब ये हमारे देश के एक्सपोर्ट को, जैसे जैसे हम लेक्चर को पढ़ेंगे आपको समझ में आएगा कि ये जो है मतलब जो है एक्सपोर्ट के ब-, को बहुत ज़्यादा बढ़ावा देने के काम आता है फ्रेंड्स। ओके, तो EXIM BANK क्या होता है? Export import bank of India होता है। इसका एस्टेब्लिशमेंट 1981 में हुआ था। एक्सपोर्ट उसके लिए, अ, government of India export import bank of India act 1981।
लेकर आई हुई थी। और इसका काम क्या होता है, अगर जो है एक्सपोर्ट इंपोर्ट में जो लोग लगे हुए हैं उनको फाइनेंस, फाइनेंशियल सर्विस प्रोवाइड करता है, यानी लोन वगैरह प्रोवाइड करता है, और साथ ही साथ ये प्रोवाइड क्या करता है आपको सर्विसेज, जो भी उससे रिलेटेड जानकारी इंटरनेशनल ट्रेड से रिलेटेड वो भी अवेलेबल करवाता है। अब ये इस काम को करता कैसे है, तो देखिए जैसे ये आपको जैसे आगे हम पढ़ेंगे फ्रेंड्स कि ये बायर्स क्रेडिट देता है, आ, उसके बाद में लाइन ऑफ क्रेडिट देता है, L O C line of credit भी अवेलेबल करवाता है। तो अभी यहाँ पर ऐसे समझ लीजिए, आगे मैं आपको ये समझाऊंगा। It arrange line of credit to other government, दूसरी सरकारों को ये लाइन ऑफ क्रेडिट अवेलेबल करवाते हैं for promoting export of goods made in India. जो हमारे देश में जो गुड्स बने हुए हैं, सामान बना हुआ है, उसको दूसरे देश में भेजने के लिए लाइन ऑफ क्रेडिट दूसरे देश की सरकार को लाइन ऑफ क्रेडिट अवेलेबल करवाते हैं फ्रेंड्स। ओके, उसके बाद में ये अब चूंकि इतना सब कुछ कर रहा है तो ये जो है एक ग्रोथ इंजन के तौर पर काम करता है इंडस्ट्री के लिए। S M E, small and medium enterprises के जो प्रोडक्ट होते हैं और उनकी सर्विसेज होती हैं, उनको दूसरे देशों में एक्सपोर्ट करने के लिए ये बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। इसलिए ये इंडस्ट्री के ग्रोथ में इंजन की तरह काम करता है। कौन? EXIM bank. ओके फ्रेंड, तो अगर हम कहें EXIM Bank के बारे में शॉर्ट में, तो EXIM Bank उन्नीस सौ इक्यासी में स्टेब्लिश हुआ था। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है और ये एक आरबीआई की सब्सिडरी है। कौन? EXIM Bank आरबीआई की एक सब्सिडरी है फ्रेंड्स। ओके, तो EXIM Bank क्या होता है फ्रेंड्स हमने समझ लिया। देश में एक्सपोर्ट और इंपोर्ट का जो बिजनेस है उसको बढ़ावा देने के लिए लोन की ज़रूरत होती है या जानकारी की जो ज़रूरत होती है वो सारा अवेलेबल करवाता है आपका EXIM Bank. ठीक है, और ये जो है स्टेब्लिश कब हुआ था? तो 1981 में स्टेब्लिश हुआ था। इसके लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने export import bank of India act उन्नीस सौ इक्यासी लाया हुआ है। ये एक कैटलिस्ट का काम करता है, उत्प्रेरक का काम करता है, चीज़ों को बढ़ावा देता है और ये की प्लेयर है क्रॉस बॉर्डर ट्रेड और इन्वेस्टमेंट के लिए। जो क्रॉस बॉर्डर दो देशों के बीच में जो व्यापार है या जो इन्वेस्टमेंट है उसके लिए ये की प्लेयर है, बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। ये दूसरे देश की सरकारों को लाइन ऑफ क्रेडिट अवेलेबल करवाता है ताकि वो हमारे देश से गुड्स को इंपोर्ट कर सके। फ्रेंड्स, अभी लाइन ऑफ क्रेडिट के बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे। अब इतनी सारी सुविधाएं देने की वजह से ये जो इंडस्ट्री होती है उसके लिए ग्रोथ इंजन का काम करता है आपका EXIM Bank. तो अगर टू द पॉइंट अगर देखें तो EXIM Bank उन्नीस सौ इक्यासी में स्टेब्लिश हुआ था, इसका हेडक्वार्टर बम्बई में है और ये जो है आपका आरबीआई की सब्सिडरी है। अब जो ये काम करता है, जो फंक्शन या ऑपरेशन करता है EXIM Bank, उस वो इस फिलॉसफी के अंडर में आता है। मतलब इसकी बेसिकली बेसिकली क्या चाहता है एक्चुअल में, तो ये है, ये चाहते हैं कि जैसे जैसे फ्रेंड्स देखो, अगर कोई कोई गुड्स है वो सौ रुपये में, सौ डॉलर में यूएस में मिल रहा है, वही अगर हमारे देश से बनकर जा रहा है वो डेढ़ सौ डॉलर में बिक रहा है, किसी दूसरे देश से बनकर आ रहा है तो यूएस में सौ डॉलर में, हमारे देश से जा रहा है तो डेढ़ सौ डॉलर में, तो हम ऐसी स्थिति में कंपटीशन नहीं कर पाएंगे। और या मतलब पैसे में भी, मतलब जो है प्राइस में भी डिफरेंस है और जो क्वालिटी है उनके गुड्स की ज़्यादा अच्छी, उनका गुड्स जो है सेवन ईयर तक अच्छा चल रहा है, हमारे गुड्स फाइव ईयर में ख़राब हो जा रहे हैं। अगर कुछ ऐसी सिचुएशन है तो हम कंपटीशन नहीं कर सकते हैं। तो उस चीज़ में कंपटीशन को बराबर करने के लिए ही ये करता है इंडिया के एक्सपोर्ट को इंटरनेशनली कंपिटेटिव बनाने के लिए ये फाइनेंस ऑफर करता है कंपिटेटिव रेट्स और कंडीशन पर। जो फाइनेंस फाइनेंस मतलब जो है जो आपको लोन वगैरह अवेलेबल करवाता है, वो बहुत ही सस्ते दाम में अवेलेबल करवाता है ताकि आप अच्छा गुड्स बना सकें और इंटरनेशनल मार्केट में कम्पीट कर सकें। भाई अगर लोन सस्ता मिलेगा तो जो दूसरे देश के लोग सौ डॉलर में बेचेंगे यूएस में, तो हम भी जो है जा करके सौ डॉलर में वहाँ पर बेच पाएंगे, क्योंकि अगर हमारे यहाँ लोन सस्ता है तो। अगर लोन सस्ता नहीं है तो फिर हमें एक सौ बीस डॉलर का बेचना हमारी मजबूरी होगी, क्योंकि हमारा सामान बन ही महंगा रहा है। ओके फ्रेंड, तो ये ये काम करता है EXIM Bank. उसके बाद में अल्टरनेट फाइनेंसिंग सोल्यूशन अवेलेबल करवाता है। अगर आपको बैंक वगैरह से लोन नहीं मिलता है तो ये EXIM Bank खुद ही आपको लोन अवेलेबल करवाने की कोशिश करता है। तो यही कह रहे हैं कि अल्टरनेट फाइनेंसिंग सोल्यूशन अवेलेबल करवाता है। प्लस ये जो है इंडियन एक्सपोर्टर को कौन से देश में, मान लीजिए जैसे हमारा व्यापार मान लेते हैं, कभी कभी एक समय रहा होगा जब EXIM Bank नहीं बना था तो हम 20 देशों के साथ व्यापार करते थे, लेकिन EXIM Bank ने आगे आकर के हमारे जो इंडियन एक्सपोर्टर थे उनको डेटा दिया, उनको जानकारी दी, उनको सलाह दी कि कहाँ कहाँ पर कौन से ऐसे और देश हैं जहाँ पर एक्सपोर्ट की अपॉर्चुनिटी अभी मौजूद है, कौन कौन से देश में अभी हम बेच सकते हैं अपना सामान ले जा करके। तो हो सकता है उस समय बीस देश थे नाइनटीन एट्टी वन में जब ये बना था, उस समय बीस देशों में हमारा व्यापार चलता था, अभी हम दो सौ देशों में व्यापार कर रहे हैं। तो देयर इज अ रीजन कि हम EXIM Bank ने ऐसी हमें जानकारी और सुविधाएं अवेलेबल करवाई हुई हैं। उसके अलावा ये जो है ये जानकारी अवेलेबल प्रोडक्शन में, मार्केटिंग में, फाइनेंस में, इंडियन प्रोडक्ट को इंटरनेशनली कॉम्पिटिटिव बनाने के लिए प्रोडक्शन कैसे करना है, किस लेवल का गुड्स होना चाहिए, मार्केटिंग कैसे करेंगे, उस देश में जाकर के मार्केटिंग करवाएगा आपकी EXIM Bank, और उसके बाद में फाइनेंस भी प्रोवाइड करेगा और आपको लोन वगैरह भी प्रोवाइड करेगा ताकि आप इंटरनेशनल मार्केट में हमारा जो प्रोडक्ट है वो कम्पीट कर सके। जो बेसिक टारगेट है फ्रेंड्स वो यहाँ पर कि हम विदेशों में अपना पैर जमा सकें, उनके भी उनकी मार्केट में हमारे प्रोडक्ट बिकें। जो बेसिक टारगेट है यहाँ पर वो ये है। उसके अलावा अब मान लीजिए कोई इंडियन एक्सपोर्टर जो है, हमारे इंडियन एक्सपोर्टर लोग हैं, वो अगर कुछ प्रॉब्लम फेस करते हैं जो पॉलिसी से रिलेटेड है अगर, तो उसको सही करवाना। मान लीजिए कोई कहता है कि सर जो है इक्कीस दिन के अंदर में हम डॉक्यूमेंट्स नहीं जमा कर पाते हैं, इसको आप तीस दिन करवा दीजिए, तो फिर इस इस मैटर में EXIM Bank लुक करेगा कि ठीक है, अगर तीस दिन अवेलेबल करवा कर तीस दिन का मौका दे करके अगर हम कुछ अच्छा कर सकते हैं अपने एक्सपोर्ट प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, तो ये अच्छी चीज़ है और वो उसको रिस्पॉन्ड करते हैं फ्रेंड्स। ओके, तो अगर हम कहें EXIM Bank की जो फिलासफी है वो क्या है, EXIM Bank जो है इंटरनेशनल मार्केट में अपने जो गुड्स हैं उसको कॉम्पिटिटिव बनाना चाहता है और उसके लिए सस्ते रेट में लोन ऑफर करवाता है। आपको सस्ते रेट में एक्सपोर्टर को लोन ऑफर करवाता है ताकि आप जो है सस्ता सामान बना करके विदेशों में बेच सकें। उसके अलावा आपको अल्टरनेट फाइनेंसिंग सोल्यूशन भी अवेलेबल करवाता है। गवर्नमेंट वगैरह से फंडिंग वगैरह लेकर के ये जो है लोगों को, एक्सपोर्टर को सस्ते लोन अवेलेबल करवाने की कोशिश करता है। अगर बैंक वगैरह से ना मिले तो एक अल्टरनेट ऑप्शन अवेलेबल करवाता है। उसके अलावा किस देश में आप व्यापार कर सकते हो, एक्सपोर्ट की अपॉर्चुनिटी कहाँ कहाँ पर हैं, उसके बारे में जानकारी और सलाह पूरी की पूरी इंडियन एक्सपोर्टर को अवेलेबल करवाता है आपका EXIM Bank फ्रेंड्स। ओके, पिछले लेक्चर में फ्रेंड्स हमने ईसीजीसी देखा था, लगभग यही काम वो भी कर रहा था, लेकिन ईसीजीसी का काम था केवल रिस्क को मिटिगेट करना। यदि आपको कोई लॉस हो जाता है, दूसरे देश का देश में आपने सामान बेचा और आपको पैसा नहीं मिला, उस केस में या जहाज डूब गया, सामान खराब हो गया, उस केस में इंश्योरेंस प्रोवाइड करता था।
वो इंश्योरेंस केवल प्रोवाइड करता था ECGC, export credit guarantee corporation सिर्फ इंश्योरेंस प्रोवाइड करता था फ्रेंड। लेकिन यहाँ पर जो हमारा EXIM Bank है ये इंश्योरेंस पर ना फोकस करके ये एक्सपोर्ट और इंपोर्ट के पूरे मेन टास्क को देखता है। ध्यान दीजिए, एक्सपोर्ट और इंपोर्ट के मेन टास्क को कौन देख रहा है, EXIM Bank देख रहा है। और एक बार जो है एक्सपोर्ट शुरू हो गया तो जो रास्ते में कठिनाइयां हैं उन सबको ECGC हैंडल करता है फ्रेंड्स। ओके, तो ध्यान रखिएगा, पहला रोल EXIM Bank आएगा और तब जाकर के ECGC रोल में आता है फ्रेंड्स। ओके, उसके बाद में ये प्रोडक्शन कैसे करना है, उस देश में अगर मार्केटिंग में प्रॉब्लम हो रही तो मार्केटिंग करवाएगा, फाइनेंस अवेलेबल करवाएगा ताकि इंडियन प्रोडक्ट जो है इंटरनेशनल मार्केट में कम्पीट कर सके। उसके अलावा अगर एक्सपोर्टर को कोई प्रॉब्लम है, पॉलिसी से रिलेटेड कोई रेजोल्यूशन की जरूरत है तो उसको भी ये हेल्प करते हैं फ्रेंड्स। ओके, तो हमने ये समझ लिया फ्रेंड्स कि EXIM Bank क्या होता है, उन्नीस सौ इक्यासी में स्टेब्लिश हुआ था, हेडक्वार्टर मुंबई है, आरबीआई की सब्सिडरी है, हमने ये बातें जान ली। उसके बाद इसकी फिलॉसफी क्या है, इंटरनेशनल मार्केट में हमारे देश के जो व्यापारी हैं उनका उनके पैर जमाना इसका बेसिक टारगेट है। ओके, अब बहुत सारे उसके लिए ये प्रोडक्ट ऑफर करता है फ्रेंड्स। EXIM Bank क्या करता है, बहुत सारे फाइनेंशियल प्रोडक्ट ऑफर करता है। तो इसमें ये पांच प्रोडक्ट हैं जिनके बारे में हम पहले पढ़ेंगे। Buyers credit, corporate banking offer करता है, लाइन ऑफ क्रेडिट देता है, ओवरसीज इन्वेस्टमेंट देता है, प्रोजेक्ट एक्सपोर्ट देता है। हर एक के बारे में हम फ्रेंड्स डिटेल में पढ़ेंगे। तो देखिए बायर्स क्रेडिट क्या होता है फ्रेंड्स। तो बायर्स क्रेडिट इसको अगर हम सिंपल लैंग्वेज में समझे, देखिए जैसे मान लीजिए हमारा ये हमारे देश में कोई एक्सपोर्टर है, ठीक है, एक्सपोर्टर है या फ्रेंड्स सेलर हो गया। दूसरा देश है, मान लेते हैं फ्रांस है, फ्रांस में कोई जो है बायर है, ओके, या इंपोर्टर है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, हमारे देश में सामान बनेगा और इस देश में फ्रांस में जाएगा, तो ये ले जाएंगे तो इंपोर्टर कहलाएंगे, हम बेचेंगे तो एक्सपोर्टर या सेलर कहलाएंगे। यहाँ अब आपको कोई डाउट नहीं है। अब क्या होगा, मान लीजिए जो फ्रांस में बायर है, ध्यान दीजिएगा इस बात पे, जो फ्रांस में बायर है उसके पास पैसे नहीं हैं, तो EXIM Bank क्या कहता है कि ऐसा करिए आप हमसे लोन ले लीजिए। ध्यान देना फ्रेंड्स, यहाँ पर बायर को ये लोन दे देगा, किसको, बायर को, जो फ्रांस में बायर है उसको लोन दे देगा, ताकि इस इसके पास एक बार पैसे आ गए, जब अगर मान लो ये सौ सौ करोड़ का इसको लोन दे दिया, मान लेते हैं एग्जांपल, सौ करोड़ का लोन अगर इस बायर को मिल गया तो वो क्या करेगा, अब सौ करोड़ रुपए ले करके हमारे देश से जो है सामान को एक्सपोर्ट करेगा। कंडीशन ये होती है कि भाई अगर लोन हमसे लिया तो ऐसा नहीं कि आप अमेरिका से इंपोर्ट कर लीजिए, इंपोर्ट आपको हमारा ही सामान करना पड़ेगा। इस कंडीशन के साथ वो बायर को लोन दे देता है, इसे ही बायर्स क्रेडिट कहते हैं फ्रेंड्स। बायर का क्रेडिट, बायर को लोन दिया जा रहा है, सेलर को नहीं दिया जा रहा है। और ध्यान रखिएगा, जो मैंने बायर बताया वो विदेशी ही होगा, ध्यान दीजिएगा, ऐसा नहीं कि हम अपने देश में बायर नहीं रखेंगे। तो ये एक दो बातें ध्यान रखिए। जो बायर है, पहली बात वो फॉरेन का होना चाहिए, फ्रांस, जापान, जर्मनी जहाँ का भी हो, तो बायर जो है विदेशी होना चाहिए फ्रेंड्स। ओके, उसको क्रेडिट प्रोवाइड करता है, उससे फ़ायदा क्या होगा, अगर भाई बायर के पास पैसे नहीं तो हमारे देश से एक्सपोर्ट कुछ क्यों करेगा, लेकिन एक बार बायर को हमने पैसे दे दिए तो उसके पास पैसे आ गए, उसने हमारे देश से सामान मंगवा लिया, जो भी जो भी चीज़ें, कार है ना, या फिर कोई रॉ मटेरियल कुछ भी मंगवाना उसने मंगवा लिया। तो यही जो फंडा है फ्रेंड्स वो यही है, बायर्स क्रेडिट का सिंपल सा कॉन्सेप्ट यही है कि जैसे एक दुकानदार है, उसने टीवी बेचनी है और आप हैं मान लेते हैं बायर और आपके पास पैसे नहीं हैं, तो टीवी वाले दुकानदार ने आपको दस हज़ार रुपये का लोन दे दिया, बदले में आपने टीवी खरीद ली, अब धीरे धीरे इंस्टॉलमेंट में आप जो है इसको चुका देंगे। तो वही हो गया एक तरीके से बायर्स क्रेडिट, लेकिन ये इंटरनेशनल ट्रेड से रिलेटेड है फ्रेंड्स। ओके, तो बायर्स के क्रेडिट में क्या होता है, अब इससे फ़ायदा क्या हुआ कि ये इंडियन एक्सपोर्टर को न्यू जियोग्राफी में एक्सप्लोर करने का ऑप्शन देता है। मतलब कहने का, मान लीजिए कोई एक देश है, फॉर एग्जाम्पल मान लेते हैं नाइजीरिया एक देश है, नाइजीरिया के देश से हमारे देश का एक्सपोर्ट नहीं हो रहा है क्योंकि वो लोग उन लोग वो लोग हमारे देश से कुछ सामान नहीं मंगवा रहे हैं। लेकिन अब क्या किया, जब EXIM BANK ने वहाँ के बायर को जा करके लोन दे दिया कि ये ले लीजिए सौ करोड़ सौ करोड़ डॉलर आप ले लीजिए हमसे और बदले में हमारे देश से एक्सपोर्ट करिए, तो अब भाई सौ करोड़ डॉलर हो गया, तो उसकी ऑब्लिगेशन हो गई नाइजीरिया वाले देश की कि आप अब वो अब हमारे देश से ही सामान एक्सपोर्ट करेगा इस सौ करोड़ डॉलर के बदले में। तो अब क्या हुआ कि नाइजीरिया वाले देश में जहाँ हमारा हमारा पहले व्यापार नहीं होता था, व्यवसाय हम नहीं कर पाते थे, उस देश में भी हमारी जो है पहुँच बन गई है। तो वही नई जियोग्राफी पर हमने जो है अपने कदम रख दिए हैं। तो वही ये कह रहा है कि बायर्स क्रेडिट जो फैसिलिटी होती है उसमें नई जो है जियोग्राफी को ढूँढने का और एक्सप्लोर करने का ऑप्शन इनको मिलता है। इससे फ़ायदा क्या होगा कि जो स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेज हैं वो जो है उन उनका जो सामान होता है ओवरसीज बायर को इन्होंने क्रेडिट दे दी, जिससे जो एसएमई के जो प्रोडक्ट हैं उस गुड्स को इंडिया से ये लोग इंपोर्ट करना शुरू कर देते हैं। एक्सपोर्टर जो है, जो एक्सपो एक्सपोर्टर होते हैं एसएमई के, मान लीजिए कोई स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेज का एक्सपोर्टर है, उसने उसके उसके पैरेलल में यहाँ विदेशी बायर ओवरसीज बायर को इन्होंने लोन दे दिया EXIM BANK ने, तो ये उठा करके यहाँ से सामान एक्सपोर्ट करना शुरू कर देता है। ओके फ्रेंड, तो अब इसके लिए क्या होगा, इन दिस प्रोग्राम क्या होता है, ओवरसीज बायर जो है एक लेटर ऑफ क्रेडिट ओपन कर देता है in the favour of Indian exporter. जो इंडियन एक्सपोर्टर है, इंडियन एक्सपोर्टर के फेवर में एक लेटर ऑफ क्रेडिट ओपन कर देता है विदेशी, क्योंकि उसको EXIM BANK ने लोन दे दिया है और फिर उसके बदले में वो हमारे देश से सामान को इंपोर्ट कर लेता है। और किस बेसिस पर, डेफर्ड पेमेंट टर्म पर। डेफर्ड पेमेंट का मतलब फ्रेंड्स होता है जब कोई पेमेंट छः महीने के बाद की जाए और प्लस इंस्टॉलमेंट में की जाए तो उसे फ्रेंड्स हम डेफर्ड पेमेंट टर्म कहते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो ये हो गया। तो अब हमने बायर्स क्रेडिट, आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा बायर्स क्रेडिट का। ये बात मैंने आपको समझा दी कि बायर का क्रेडिट जो EXIM BANK देता है वो ओनली इंडियन गुड्स को एक्सपोर्ट करने के लिए होता है। ध्यान दीजिएगा, हमारे देश से सामान सिर्फ जा सकता है, इसीलिए मैंने कहा कि जो बायर होगा वो विदेश में ही होना चाहिए। ऐसा ना हो, ये बात ध्यान रखिएगा, ऐसा ना हो कि बायर हमारे देश का है, अब बायर हमारे देश का है तो उसको EXIM BANK लोन नहीं देगा। EXIM BANK का काम ये नहीं है, उसका काम है विदेशी बायर को मनाना कि आप हमारे देश से सामान को ले जाओ। तो बेसिकली ये एक्सपोर्ट को बढ़ावा दे रहे हैं। ओके फ्रेंड्स, तो एक्सपोर्ट को बढ़ावा देने के लिए तो हमारे इंडियन गुड्स को केवल एक्सपोर्ट किया जाता है EXIM BANK के बायर क्रेडिट के जरिए। ध्यान रखिएगा, इंपोर्ट को नहीं बढ़ाते बढ़ावा देते बायर्स क्रेडिट के जरिए। EXIM BANK बढ़ावा देता है इंपोर्ट को, लेकिन बायर्स क्रेडिट जो कॉन्सेप्ट है ये सिर्फ देश, हमारे देश के एक्सपोर्ट को बढ़ावा देने के लिए होता है। तो यहाँ पर अब आप कंफ्यूजन मत रखिएगा। अब बायर्स क्रेडिट किसको दिया जाएगा भाई? उन्हीं लोगों को दिया जाएगा जो हमारे देश के लोगों को व्यापार करने का मौका देंगे। सीधी सी बात है, हम बायर्स क्रेडिट उन्हीं को देंगे ना, फॉरेन कंपनियों को, जो हमारे देश से सामान को मंगवाना चाहते हैं या हमारे देश के कंपनियों को अपना प्रोजेक्ट देना चाहते हैं कि हाँ ठीक है आप आइए हमारे यहाँ पर काम करिए। अब ये मीडियम और लॉन्ग टर्म फाइनेंस फैसिलिटी होती है, मतलब ऐसा नहीं है कि लिया और तुरंत ही नहीं वापस करना होता, तो मीडियम और लॉन्ग टर्म फाइनेंशियल फैसिलिटी होती है। इंटरेस्ट रेट भी नॉर्मल ही रखा जाता है फ्रेंड्स। ओके, तो हमने ये समझ लिया, आई होप कि बायर्स क्रेडिट अब आपको समझ में आ गया। यहाँ पर एक एक्सपोर्टर हो गया हमारे देश में, इंपोर्टर हो गया विदेश में, तो इंपोर्टर जो है वही हमारा बायर हो गया। और इसको क्या किया EXIM Bank ने, उठा करके लोन दे दिया, एक इसे लोन मिला, इसने लेटर ऑफ क्रेडिट हमारे एक्सपोर्टर के नाम पे खुलवा दी और सामान खरीदना शुरू कर दिया। सामान खरीदा तो हमारे देश से एक्सपोर्ट होना शुरू हो गया। अगर हम हमारे देश से सामान को एक्सपोर्ट करेंगे तब हम ज़्यादा फॉरेक्स कमाएंगे, क्योंकि अगर गुड्स जाएगा तभी डॉलर आएगा, है ना। तो हमें हमारा जो यहाँ बेसिक टारगेट है वो क्या है फ्रेंड्स, विदेशी धन को कमाना, फॉरेक्स को कमाना। ओके, अब दूसरा पॉइंट था इसमें फ्रेंड्स कि कारपोरेट बैंकिंग भी ऑफर करता है। तो कारपोरेट बैंकिंग में कुछ ज़्यादा जानने के लिए नहीं है, इसमें देख लीजिए रिसर्च और डेवलपमेंट के लिए फाइनेंस प्रोवाइड करता है। एक्सपोर्ट ओरिएंटेड कोई अगर यूनिट है, कोई यूनिट ऐसी है, कोई कंपनी ऐसी है जो एक्सपोर्ट ओरिएंटेड है, तो उसके रिसर्च और डेवलपमेंट के लिए लोन देगा। प्री शिपमेंट के लिए और पोस्ट शिपमेंट के लिए लोन प्रोवाइड करता है कौन, EXIM Bank प्रोवाइड करता है। अगर एक्सपोर्ट ओरिएंटेड कोई और आपकी यूनिट है, कोई कंपनी है, तो उसको उसको जो है क्रेडिट या लोन प्रोवाइड करता है। इंपोर्ट के लिए भी इंपोर्ट फाइनेंस भी देता है। अगर हमारे देश में इंपोर्ट भी करना चाहता है कोई तो उसको भी लोन देता है। तो कारपोरेट बैंकिंग के तहत अगर हम देखें EXIM Bank, तो अगर कोई जो भी एक्सपोर्ट ओरिएंटेड अगर कोई कंपनी है वो रिसर्च और डेवलपमेंट करना चाहती है। रिसर्च और डेवलपमेंट किस बात का, कि किसी देश में हमारा जो प्रोडक्ट जा रहा है वो ठीक है कि नहीं है, किस लेवल का हमें प्रोडक्ट बनाना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, ये सारी बातें रिसर्च एंड डेवलपमेंट के लिए अगर लोन चाहिए तो वो प्रोवाइड करता है। प्री शिपमेंट मैंने आपको बताया था, जहाज में लोड होने के पहले तक का काम, पैकिंग तक का काम प्री शिपमेंट कहलाता है। प्री शिपमेंट क्रेडिट या पैकिंग क्रेडिट एक ही बात होती है। पोस्ट शिपमेंट, एक बार सामान जहाज में लद गया उसके बाद में पोस्ट शिपमेंट हो जाता है, उसके लिए भी लोन प्रोवाइड करता है। अगर एक्सपोर्ट ओरिएंटेड यूनिट है उसे लोन चाहिए, लेंडिंग चाहिए तो वो भी करता है। अगर इंपोर्ट के लिए फाइनेंस चाहिए तो वो भी प्रोवाइड करता है। तो ये सारे काम जो है कारपोरेट बैंकिंग के तहत ये करता है। लाइन ऑफ क्रेडिट का भी कॉन्सेप्ट समझेंगे फ्रेंड्स। देखिए बायर्स क्रेडिट हमने समझ लिया था, बायर्स क्रेडिट आपने समझ लिया था। विदेश में हमने एक बायर को पकड़ा और उसको जो है लोन दे दिया कि भैया हमारे देश से ऐसा करो, इस सामान को खरीदो और एक्सपोर्ट करो अपने देश में, इंपोर्ट करो अपने देश में ले जाओ, ठीक है। अब अगर यही काम लाइन ऑफ क्रेडिट का कॉन्सेप्ट ये होता है फ्रेंड्स कि जैसे EXIM Bank ने क्या किया, मान लीजिए कोई गरीब गरीब देश है, मालावी, मान लेते हैं मालावी, एक एग्जांपल, जरूरी नहीं कि गरीब हो, मैं एग्जांपल दे रहा हूँ यहाँ पे, मालावी देश है। EXIM Bank ने क्या किया, उसे दो मिलियन डॉलर का एक जो है लाइन ऑफ क्रेडिट दे दिया, एल ओ सी, क्या किया, लाइन ऑफ क्रेडिट दे दिया। तो ये इससे फ़ायदा क्या हुआ, मालावी सरकार के पास में 250 मिलियन डॉलर पहुंच गए EXIM Bank से। अब लेकिन शर्त यहाँ पर भी EXIM Bank की यही है कि आप ये जो 250 मिलियन डॉलर हैं हमारे देश से खरीदारी के लिए ही काम करोगे इसका, ठीक है। अब इस सरकार को 3 से लेकर 5 साल का मौका मिल गया कि भैया ठीक है 3 से 5 साल में आप हमें 250 मिलियन डॉलर वापस कर देना। अब मालावी सरकार क्या करेगी, वहाँ पर इनका अपना खुद का डिपार्टमेंट है, जैसे हमारे यहाँ EXIM Bank है वैसे यहाँ उनका अपना बैंक होगा, उसको बोलेगी कि हमें 250 मिलियन डॉलर इंडिया से मिले हैं, अब तुम देख लो कि कौन से इंपोर्टर हैं जो कि उस देश से सामान हमारे यानी इंडिया से सामान मंगवा सकते हैं। तो वो उनको देखेगा, उनको ऑफर करेगा कि ऐसा है कि इंडिया से हमें 250 मिलियन डॉलर की वो लाइन ऑफ क्रेडिट मिली हुई है, तुम्हें जो सामान परचेज करना वो करो। फिर क्या होगा, सामान ये लोग परचेज करेंगे यहाँ से। अब देखो पहले उस देश में पैसे नहीं थे, अब 250 मिलियन डॉलर है तो तुरंत ही यहाँ से सामान एक्सपोर्ट होना शुरू हो गया, हमारे देश से एक्सपोर्ट शुरू हो गया, हमारे देश से एक्सपोर्ट होना शुरू हो गया। ये लोग वहाँ सामान ले गए, उसको सामान को इन्होंने बेचा, बेचने के बाद जो पैसे जनरेट हुए वो, वो वहाँ के जो इंपोर्टर हैं उन्होंने बैंक में जमा किया, बैंक में जमा होकर के वो वापस हमारे EXIM Bank में चले आते हैं 3 से 5 साल में धीरे धीरे करके फ्रेंड्स। तो यही होता है फ्रेंड्स लाइन ऑफ क्रेडिट, मतलब पूरी गवर्नमेंट को ही जो है सीधे सीधे हमने लोन प्रोवाइड कर दिया कि 250 मिलियन डॉलर का हम आपको लोन दे रहे हैं, इसे आप 3 से 5 साल के बीच में जब भी आपको टाइम लगे दे दीजिएगा हमको, और बदले में हमारे देश से जो भी हमारे गुड्स बन रहे हैं, जो मैन्युफैक्चरिंग हो रही है मेरे देश में, उसको आप इंपोर्ट करिए हमारे देश से। तो लाइन ऑफ क्रेडिट का फ्रेंड्स यही कॉन्सेप्ट होता है, और इसमें पेमेंट का रिस्क खत्म हो जाता है, एक्सचेंज का रिस्क खत्म हो जाता है। इस EXIM Bank क्या कर रहा है, इंडियन एक्सपोर्टर को नई जियोग्राफी में एक्सपेंड करने के लिए ऑफर देता है। अब ये नई जियोग्राफी एक्सपेंड करने का ऑफर तो देगा ही देगा। मान लीजिए किसी मालावी जो देश था उसमें हमारे देश का कोई व्यापार होता ही नहीं था, अब पूरी की पूरी मालावी सरकार को ही आपने पैसा दे दिया उठा करके 250 मिलियन डॉलर, तो भाई अब ये इस जिस देश में हमारा व्यापार नहीं होता था, अब उन्होंने हमसे लोन ले लिया और हमारे देश से एक्सपोर्ट शुरू हो गया उस देश में, क्योंकि भाई लाइन ऑफ क्रेडिट की कंडीशन ही यही है कि आपको खरीदना हमारे देश से पड़ेगा, ऐसा नहीं कि 250 मिलियन डॉलर ले हमसे लिया और खरीदारी आप दूसरे देश से करोगे, तो वो प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं होता है फ्रेंड्स। ओके, तो इस तरीके से हम नई नई जियोग्राफी में नए नए देशों में अपना व्यापार फैला सकते हैं और इसमें कोई पेमेंट रिस्क नहीं रहता है। क्यों पेमेंट का रिस्क नहीं रहता है? क्योंकि 250 मिलियन डॉलर जो हमारे EXIM Bank ने दूसरे देश के थे उसी में से पेमेंट आती रहती है। अब बाद में जब सरकार, चूंकि गवर्नमेंट ने उधार लिया हुआ है, तो वो गवर्नमेंट उठा करके EXIM Bank को बाद में वापस कर देती है, तो पेमेंट का रिस्क एक्सपोर्टर के एंड पर कोई रिस्क रह नहीं जाता है। और ये जो है क्या एक एंट्री मार्केट में एंट्री का टूल है। मार्केट में कोई एक देश है जो आपको अपने बोलता है कि हम इस देश से व्यापार नहीं करेंगे, मतलब हम इस देश का सामान नहीं इम्पोर्ट करेंगे, मान लेते हैं कोई एक देश है। अब क्या हुआ, जब उसने एक, एक हज़ार डॉलर का लोन हमसे ले लिया, एक हज़ार, एक लाख डॉलर का या एक करोड़ डॉलर का लोन हमसे ले लिया, तो वो मजबूर हो जाता है कि अब उसे हमारे देश से सामान को एक्सपोर्ट करना, इंपोर्ट करना पड़ जाता है, वो हमारे देश से सामान मंगवाएगा ही मंगवाएगा। तो एक तरीके से जिस मार्केट में हमारे एक्सपोर्टर लोगों की एंट्री नहीं हो पा रही थी, उस देश में हमारे एक्सपोर्टर जो है अब एंट्री करके अपन अपने सामान को बेच सकते हैं। ओके, EXIM Bank जो है वो लाइन ऑफ क्रेडिट ऑफर करता है ओवरसीज जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, मतलब ऐसा नहीं कि सिर्फ सरकार को ही, जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन वहाँ के जो बैंक वगैरह हैं उनको भी रीजनल डेवलपमेंट बैंक है उनको, सोवरजिन संप्रभु सरकार जो वहाँ की गवर्नमेंट है उसको, इन सभी लोगों को वो, वो लाइन ऑफ क्रेडिट ऑफर करती है, ताकि उस देश में, उस देश का देखो अगर उस देश को हमने लोन दे दिया तो भाई उसके उस देश में इंपोर्ट डेवलपमेंट होगा, वो हमारे देश से क्या करेंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर का प्रोडक्ट प्रोजेक्ट हायर कर सकते हैं, इक्विपमेंट मंगवा सकते हैं, गुड्स या सर्विसेज इंडिया से ले सकते हैं। इंफ्रास्ट्रक्चर का प्रोडक्ट मतलब प्रोजेक्ट मतलब ये हुआ फ्रेंड्स कि वो हमारे जैसे मान लीजिए श्रीलंका है, श्रीलंका में एक एयरपोर्ट बनना है, उसके पास में पैसे हैं लेकिन कम हैं, तो हमारे EXIM Bank ने क्या किया, उनको लाइन ऑफ क्रेडिट दे दी कि चलो ठीक है एक लाख करोड़ की लाइन ऑफ क्रेडिट हम आपको दे दे रहे हैं। तो अब क्या होगा, एक लाख करोड़ की लाइन ऑफ क्रेडिट मिल गई और बदले में हमारे ही देश की किसी कंपनी को ये प्रोजेक्ट उन्होंने दे दिया कि ऐसा है कि आप आकर के हमारे श्रीलंका में हमारा जो ये एयरपोर्ट है आप इसको बनाइए। क्यों? क्योंकि पैसे हम EXIM Bank ने हमने जब लाइन ऑफ क्रेडिट ओपन की है तो उस लाइन ऑफ क्रेडिट के बदले में इंडिया को उन्हें काम देना ही पड़ेगा फ्रेंड्स। ओके, तो इस तरीके से इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोडक्ट प्रोजेक्ट को भी वो जो है हमें ऑफर करते हैं। ओके, डेफर्ड क्रेडिट टर्म का मैंने बताया कि उसमें तीन से पाँच साल का मौका होता है, इसीलिए इसे डेफर्ड कहते हैं, तुरंत पेमेंट करनी नहीं होती है। अब जो लाइन ऑफ क्रेडिट होती है उसे फ्रेंड्स EXIM Bank खुद भी देता है या सरकार के आदेश पर भी देता है। अगर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कहती है कि हम इस देश को इतने दो सौ मिलियन डॉलर का जो है लाइन ऑफ क्रेडिट ओपन करना है तो EXIM Bank तब भी करेगा, और अगर EXIM Bank को खुद भी लगता है कि हाँ ये इस देश को हम ऑफर कर सकते हैं तो वो खुद भी ऑफर करते हैं फ्रेंड्स। ओके, तो आई होप कि बायर्स क्रेडिट और लाइन ऑफ क्रेडिट में अब आपको डिफरेंस समझ में आ गया होगा। बायर्स क्रेडिट में हम विदेश में जाकर के एक बायर को लोन दे देते हैं और आपका इसमें जो लाइन ऑफ क्रेडिट है उसमें क्या करते हैं, पूरे देश के लिए ही हम जो है वो एक लाइन ऑफ क्रेडिट ओपन कर देते हैं, मतलब इतना लोन उपलब्ध करवा देते हैं। तो ये फ्रेंड्स आई होप कि अब आपको ये क्लियर हो गया होगा। ओवरसीज इन्वेस्टमेंट फाइनेंस में फ्रेंड्स सिंपल सी बात है, यदि कोई हमारे देश का एक्सपोर्टर है विदेशों में जो है अगर इन्वेस्टमेंट करना चाहता है तो उसके लिए ये सुविधाएं उपलब्ध कराते हैं। ये इनकरेज करते हैं, फैसिलिटेट करते हैं condition for Indian companies, Indian company को कि वो इन्वेस्ट करते हैं अब्रोड, विदेश में इन्वेस्ट कर सकते हैं। अगर वहाँ पर उन्हें कोई रिसोर्स कोयला वगैरह चाहिए, मिनरल चाहिए, तो उसके लिए मार्केट, अगर मार्केट का स्टडी करना है, एफिशिएंसी प्रोवाइड करते हैं, स्ट्रेटेजिक एसेट्स, इन सभी कामों के लिए अगर उन्हें विदेश में इन्वेस्टमेंट करना है तो ये, ये आपको हेल्प करते हैं कौन, EXIM Bank वाले। प्रोजेक्ट एक्सपोर्ट का क्या मतलब होता है फ्रेंड्स? प्रोजेक्ट एक्सपोर्ट का मतलब पूरा का पूरा प्रोजेक्ट ही एक्सपोर्ट कर लिया जाता है। जैसे सिविल इंजीनियरिंग, मान लीजिए सिविल इंजीनियरिंग, मैंने आपको बताया नहीं एयरपोर्ट वाला एग्जांपल, कोई कंस्ट्रक्शन का प्रोजेक्ट दे दिया, मान लीजिए कोई डैम बनना है, वहाँ पर कोई बांध बनना है या कोई पावर प्लांट लगना है, बिजली उत्पादन केंद्र बनना है, उस तरीके के काम अगर जो है इनको पूरा का पूरा प्रोजेक्ट ही इंडिया ले लेता है EXIM Bank की हेल्प से। EXIM Bank क्या करेगा, विदेश में पूरा का पूरा प्रोजेक्ट ही जो है इंडियन किसी कंस्ट्रक्टर को दिलवा देगा। टर्न की प्रोजेक्ट फ्रेंड्स मैंने आपको ई सी जी सी वाले कॉन्सेप्ट में समझाया था कि मान लीजिए कोई एक कंपनी है, मान लीजिए महिंद्रा कंपनी है, वो गुड़गांव में जो है अपना एक मान लीजिए कार प्रोडक्शन फैक्ट्री खोलना चाहते हैं, तो इन्होंने क्या किया, जर्मनी की कंपनी को बोला कि हमें यहाँ पर एक जो है कार मैन्युफैक्चरिंग फैक्ट्री खोल दो। तो जर्मनी की कंपनी क्या करेगी, सारा का सारा काम, पूरी फैक्ट्री बनाएगी, सारा कुछ करके जब ये प्रोजेक्ट एकदम रेडी हो जाएगा तो इसे महिंद्रा को सौंप देगी। तो जो ये कॉन्सेप्ट होता है फ्रेंड्स, उसे ही टर्न की प्रोजेक्ट कहते हैं। टेक्निकल और कंसल्टेंसी सर्विसेज अगर जरूरत है तो वो भी प्रोवाइड करते हैं। तो ये सारा काम प्रोजेक्ट जो EXIM Bank है फ्रेंड्स, वो प्रोजेक्ट एक्सपोर्ट के लिए इंडियन एक्सपोर्टर को ये सुविधाएं ऑफर करते हैं। इंडियन कंपनी को सिक्योर कॉन्ट्रैक्ट है ना, ये क्या करेंगे, इंडियन कंपनियां जो है दूसरे देशों में कॉन्ट्रैक्ट सिक्योर कर सकते हैं। कोई एयरपोर्ट बनना है, कोई बड़ा प्रोजेक्ट है, बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, तो उसमें ओलंपिक्स होने वाले हैं, कोई स्टेडियम बनना है, कुछ इस टाइप के जो कॉन्ट्रैक्ट है बड़े बड़े, उनको जो है विदेशों में उसको हासिल करना और उसे पूरा कंप्लीट करवा देना, ये काम जो है EXIM Bank ऑफर करता है प्रोजेक्ट एक्सपोर्ट के जरिए फ्रेंड्स। ओके, तो I hope कि आपको ये जो आपका ये EXIM Bank के जो पांच बेसिक टास्क हैं, बायर्स क्रेडिट में क्या होगा, विदेशी बायर को हम क्रेडिट दे देगा कौन, EXIM Bank, बदले में वो हमारे देश से सामान एक्सपोर्ट करना शुरू होगा। कारपोरेट बैंकिंग में मैंने आपको बताया प्री शिपमेंट के लिए क्रेडिट, पोस्ट शिपमेंट के लिए क्रेडिट, अगर रिसर्च के लिए क्रेडिट चाहिए, इंपोर्ट के लिए क्रेडिट चाहिए तो वो सारा काम करेगा। लाइन ऑफ क्रेडिट में मैंने बताया EXIM Bank line of credit open कर देता है किसी एक पर्टिकुलर देश के लिए, बदले में वो देश हमारे देश से सामान एक्सपोर्ट करने लगता है। विदेश में अगर इन्वेस्टमेंट करनी है तो उसके लिए पूरी आइडिया देगा कि किस देश में इन्वेस्टमेंट करना ठीक रहेगा, क्या होगा, कैसे होगा। प्रोजेक्ट एक्सपोर्ट में भी मैंने बताया कि पूरा का पूरा प्रोजेक्ट ही एक्सपोर्ट कर दिया, किसी देश में एयरपोर्ट बनना है या पावर या डैम बनना है, पावर प्लांट लगना है या कोई फैक्ट्री स्टेब्लिश होनी, तो पूरा प्रोजेक्ट ही अगर उसका कॉन्ट्रैक्ट है तो उस कॉन्ट्रैक्ट को हथियाने में ये मदद करते हैं, उसको हासिल करने में ये मदद करते हैं फ्रेंड्स। ओके, तो ये सारी बातें हमने EXIM Bank से फ्रेंड्स रिलेटेड क्लियर कर ली। अब इसके अलावा ये तो मेन उसके पांच टास्क थे, उसके अलावा भी कुछ छोटे मोटे सर्विसेज और प्रोग्राम ये चलाते हैं। अदर सर्विसेज और प्रोग्राम जैसे कंसल्टेंसी सर्विसेज, जानकारी चाहिए कोई भी उस बारे में, export marketing fund, product liability insurance और एक्सपोर्ट वेंडर लेंडिंग प्रोग्राम, इन सब ये सारी सुविधाएं भी प्रोवाइड करते हैं। तो इनके बारे में भी फ्रेंड्स हम एक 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 करके देंगे। कंसल्टेंसी सर्विसेज और टेक्नोलॉजी सर्विसेज में क्या करता है EXIM Bank? अगर कोई इंडियन कंपनी है, उसको असिस्टेंस की ज़रूरत है, उसे लॉन्ग टर्म लोन चाहिए, मैन पावर चाहिए, मान लीजिए विदेश में कोई कॉन्ट्रैक्ट ले लिया तो लोन चाहिए उस कंपनी को, भारतीय कंपनी को लोन चाहिए, वो दिलवाएगा। मैन पावर चाहिए, वहाँ पर लोग नहीं मिल रहे हैं, वो दिलवाएगा। एक्सपर्ट रिक्रूटमेंट, अगर वहाँ पर जो स्पेशलाइज रिक्रूटमेंट की ज़रूरत है, कोई विशेष तरीके के लोगों के रिक्रूटमेंट की जरूरत है, वो भी करवाएगा। Preparation of project report, report project कैसे बनेगा, उसकी क्या रिपोर्ट होगी, वो पूरा प्लान्स, ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी, मतलब कहने का एक तरीके से अगर देखो तो इंडियन जो कंपनी है उसके लिए एक तरीके से ये गार्जियन का काम कर रहा है कि तुम्हें कोई भी प्रॉब्लम है वहाँ पर तुम्हें प्रोजेक्ट स्टार्ट करना है, तुम्हें लोन की जरूरत है, हम लोन प्रोवाइड करेंगे, तुम्हें मैन पावर नहीं मिल रहा है, लोग नहीं मिल रहे, वो भी हम देंगे, अगर स्पेशलाइज रिक्रूटमेंट की जरूरत है वो भी हम करेंगे, प्लान क्या होगा, इसको कैसे एग्जीक्यूट करना है, टेक्नोलॉजी लेनी है या फिर प्रोजेक्ट की रिपोर्ट बनानी, वो सारे कामों में हेल्प करता है EXIM Bank। तो यही होता है फ्रेंड्स आपका कंसल्टेंसी सर्विसेज, कंसल्टेशन का काम करता है कि आपको जो भी हेल्प की जरूरत है EXIM Bank आपके साथ में तैयार है एक्सपोर्टर के लिए। उसके बाद में एक्सपोर्ट मार्केटिंग फंड क्या होता है फ्रेंड्स, तो देखो एक्सपोर्ट मार्केटिंग फंड फ्रेंड्स ये आ, होता है आपका, एक सेकंड, एक्सपोर्ट मार्केटिंग फंड होता है आपका इंडियन जो EXIM Bank है आपका, EXIM Bank, expo EXIM Bank है, इसको नोडल एजेंसी बनाया था किसने? वर्ल्ड बैंक ने। वर्ल्ड बैंक ने हमारे देश को 250 मिलियन डॉलर का लोन दिया। क्या किया? 250 मिलियन डॉलर का लोन दिया। किस पर्पज से? इंडियन एक्सपोर्ट प्रोजेक्ट के लिए, ताकि जो इंडिया के एक्सपोर्ट प्रोजेक्ट हैं उनको बढ़ावा मिल सके, इसके लिए 250 मिलियन लो, लोन दिया हुआ था। और उसके लिए EXIM Bank को नोडल एजेंसी बना दिया कि आप जो है हम आपको 250 मिलियन डॉलर देते हैं, इसके बदले में जिन भी एक्सपोर्टर को आप हेल्प कर सकते हो हेल्प करो और अपना इंडियन इंडिया इंडस्ट्रियल एक्सपोर्ट को बढ़ावा दो। फ्रेंड्स तो वही चीज़ है ताकि हमारे देश का जो एक्सपोर्ट का बिजनेस है उसे बढ़ाया जा सके। तो expo E M P export marketing fund है। क्या हुआ फ्रेंड्स? ये एक्सपोर्ट मार्केटिंग फंड होता है। इससे फ़ायदा क्या हुआ? Accelerate the export growth of the target product and industrialize market. मतलब कहने का कि जो कोई पर्टिकुलर प्रोडक्ट को अगर आप टारगेट कर रहे हैं तो उसका एक्सपोर्ट ग्रोथ हो जाएगा, उसकी ज़्यादा एक्सपोर्ट होने से होने लगेगी industrialisation of market, industrialize market में। ओके, तो देखो एक्सपोर्ट मार्केट फंड हो गया, इसके लिए नोडल एजेंसी कौन है? EXIM Bank है। तो पहला जो ई ई एफ एम का मतलब है एक्सपोर्ट मार्केटिंग फंड वन आया था, कितने का था? ढाई सौ मिलियन का था। ये किस पर्पज़ के लिए था? इंडस्ट्रियल एक्सपोर्ट प्रोजेक्ट के लिए, जिसमें इंजीनियरिंग प्रोडक्ट को बढ़ावा देना था। फिर आया एक्सपोर्ट मार्केटिंग फंड दूसरा, इसे टू कहा गया, इसमें सैंतीस मिलियन डॉलर दिया किसने? वर्ल्ड बैंक ने, और इसमें एक्सपोर्ट डेवलपमेंट के लिए था। ये स्पेशली जो है आपका इंजीनियरिंग प्रोडक्ट के लिए था, ये पूरे एक्सपोर्ट डेवलपमेंट के लिए था। फिर EXIM Bank ने अपने खुद के पैसे लगा करके एक्सपोर्ट मार्केटिंग फंड थ्री बनाया ताकि हम अपने देश में एक्सपोर्ट का बढ़ावा दे सकें। ओके, अब ये मिलता किसको है? एक्सपोर्ट मार्केटिंग फंड का फ़ायदा किसको मिलेगा, किस कंपनी को मिलेगा? तो प्राइवेट सेक्टर की कंपनी हो या ज्वाइंट सेक्टर की, ज्वाइंट मतलब पब्लिक प्लस प्राइवेट दोनों हो, जो ओवरऑल रिसोर्सेज जिनके पास हो उनके अंदर कैपेबिलिटी का पोटेंशियल होना चाहिए, टॉप मैनेजमेंट का कमिटमेंट होना चाहिए, एक्सपोर्ट स्ट्रेटजी होनी चाहिए, पेंट्रेट करना है किसी मार्केट में, पेंट्रेट करना है, पहुँचना है, घुसना है हमने, और रिटेन करना है, वहाँ पर प्रेजेंस को बनाए रखना है डेवलप्ड कंट्री के अंदर में। जो डेवलप्ड कंट्री है वहाँ पर अपने प्रोडक्ट को इस्टेब्लिश करना आसान काम नहीं है, क्योंकि उनके जो प्रोडक्ट होते हैं फ्रेंड्स वो ज़्यादा, उनका स्टैंडर्ड ज़्यादा हाई होता है। तो उन्हीं उन देशों में अगर पेंट्रेशन की जरूरत है तो फिर ई एफ एम है ना, एक्सपोर्ट मार्केटिंग फंड जो इसका वर्ल्ड बैंक का था, उसको इसी पर्पज़ के लिए यूज होना था। ओके फ्रेंड्स, लेकिन कमिटमेंट होनी चाहिए, टॉप मैनेजमेंट की कमिटमेंट होनी चाहिए, उनके अंदर कैपेबिलिटी होनी चाहिए, सारे रिसोर्सेस अवेलेबल होने चाहिए। ऐसा नहीं है कि मतलब एक एग्जाम्पल के तौर पर समझ लीजिए कि आपने सड़क बनाने का जो है जिम्मा ले लिया है, लेकिन आपके पास जेसीबी ही नहीं है या रोड रोलर ही नहीं है, इस तरीके की सिचुएशन नहीं होनी चाहिए। आपके पास में ओवरऑल रिसोर्सेस होने चाहिए, कैपेबिलिटी होनी चाहिए, काम को कर दिखाने की क्षमता होनी चाहिए, टॉप मैनेजमेंट अच्छा होना चाहिए और पूरी स्ट्रेटजी होनी चाहिए कि कैसे उस मार्केट में हम पेंट्रेट करेंगे और कैसे अपनी प्रेजेंस को बनाए रखेंगे। अगर इन सभी शर्तों को जो कंपनी पूरी करती थी उन्हीं को ही ये आपका एक्सपोर्ट मार्केटिंग फंड से आपको वो मिलता था, सपोर्ट मिलना था। ओके, तो हमने ई एफ एम में जो नोटिस करने वाली बात है फ्रेंड्स, आपसे जो क्वेश्चन पूछा सकता है, E F M one E M F one export marketing fund one जो है ढाई सौ मिलियन का था वर्ल्ड बैंक की तरफ से, ई एफ एम टू जो है सैंतीस मिलियन का है वर्ल्ड बैंक की तरफ से, और ई एफ एम थ्री जो है EXIM Bank ने अपने अब खुद से ही लॉन्च किया था फ्रेंड्स। ओके, अब तीसरी, तीसरा जो रोल है इसका वो है प्रोडक्ट लाइबिलिटी इंश्योरेंस। ये, ये क्या होता है friends? Product liability insurance, product जो है आपका उसकी लाइबिलिटी, उसकी जिम्मेदारी। फ्रेंड्स क्या होता है, विदेशों में लोग ज़्यादा जागरूक हैं। जो हमारी कंज्यूमर फोरम होती है वहाँ पर हमने और आपने शायद अभी तक कोई केस नहीं किया होगा, लेकिन विदेशों में ऐसा नहीं होता। अगर आपको याद हो अभी जॉनसन एंड जॉनसन जो बेबी पाउडर आता था उसमें कैंसर के सिम्टम मिले हैं, जिसकी वजह से यूएस में काफ़ी सारी लेडी ने जो है इनके ऊपर मुकदमा कर दिया है। कंज्यूमर फोरम चले गए और उसके बदले में जो है यूएस की, यूएस की कोर्ट ने जॉनसन एंड जॉनसन को बहुत सारा पैसा पे करने के लिए कहा है उन लेडी को, जिन, क्योंकि इनके प्रोडक्ट की वजह से उनके बच्चों को प्रॉब्लम हुई है, इसलिए ये लाइबल हैं। तो वही है कि प्रोडक्ट लाइबिलिटी इंश्योरेंस तो क्या होता है, विदेशों में लोग जानकार होते हैं। अब मान लीजिए कोई इंडियन प्रोडक्ट हमारे देश से कोई चीज़ जो है, कोई गुड्स जो है एक्सपोर्ट होके गया, लेकिन उसको खाने से कोई बीमार पड़ गया, कोई दिक्कत हो गई, तो तुरंत ही कोर्ट में केस हो जाता है। और केस होने के बाद में विदेशी, विदेश, विदेश के जो कोर्ट होते हैं वो दूसरे देश की कंपनियों पर वैसे भी फाइन ज़्यादा लगा देते हैं। नॉर्मली एक लाख लगना है तो इंडियन कंपनी पर दस लाख का जुर्माना लगा दिया। अब ऐसे केस में दस लाख का जुर्माना लगा दिया तो जो हमारे जो एक्सपोर्टर हैं या जो हमारे हमारे देश के जो लोग हैं वहाँ पर व्यापार कर रहे हैं, उनको बहुत प्रॉब्लम हो जाती है। भाई इतना पैसा वो कहाँ से बियर करेंगे कि कोर्ट ने कहा कि दस लाख जो है डॉलर इनको पे करो, तो दस लाख डॉलर कहाँ से लाएंगे? इतना तो बिका बिका भी नहीं जितना कि उन्हें देना पड़ गया। मैं सिर्फ ये आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ फ्रेंड्स। ओके, तो अब क्या होगा कि जो हमारा EXIM Bank है वो बोलता है कि आप हमसे इसका इंश्योरेंस करवा लीजिए, यदि कोई भी जो है लाइबिलिटी आपके एंड पर प्रोडक्ट की आती है, कुछ भी गड़बड़ हो जाती है, तो जो भी अवार्ड कोर्ट देगा उसका पूरा का पूरा पेमेंट आपका EXIM Bank करता है फ्रेंड्स। ओके, तो यही है प्रोडक्ट लाइबिलिटी इंश्योरेंस। अच्छा, ऐसा नहीं है कि सिर्फ EXIM Bank ही ऑफर करता है, और भी कंपनियां ऐसा ऑफर करती हैं, लेकिन उनका जो किस्त है वो बहुत महंगी होती है, जबकि EXIM Bank की जो है ये सस्ती होती है ना। EXIM Bank P L I programme है ना, product liability insurance programme enable the exporter to market entry effortless by sharing the initial cost of PLI premium. तो इसमें क्या होता है, EXIM Bank जो इसका इंश्योरेंस का जो प्रीमियम है उसको शेयर करता है, कम कर देता है, और उससे फ़ायदा क्या होता है कि ताकि वो इस बात की चिंता नहीं है, इस बात की चिंता नहीं कि वहाँ मैं मतलब हम दूसरे देश में जाएंगे और हमारा प्रोडक्ट अगर गड़बड़ हो गया, किसी को कुछ हो गया, तो उसके लिए हम जिम्मेदार नहीं होंगे। जो भी अवार्ड होगा उसे EXIM Bank इंश्योरेंस के तहत पे कर देगा फ्रेंड्स। ओके, अब जो रजिस्टर्ड इंडियन एक्सपोर्टर हैं वो अगर O E C D, organisation for economic cooperation and development, अगर O E C, O E C D इन, इन, इन कम, इन देशों में अगर जो है एक्सपोर्ट करना चाहते हैं तो वही एलिजिबल होते हैं। ध्यान दीजिएगा, OECD कंट्रियों, organisation for economic cooperation and development जो जो कंट्रियां हैं उन्हीं कंट्रियों में अगर ये एक्सपोर्टर करते हैं तो ही ये जो प्रोडक्ट लाइबिलिटी इंश्योरेंस का प्रोग्राम है वो उनको मिलता है फ्रेंड्स। ओके, इसके बाद में अगला आता है फ्रेंड्स आपका export vendor development lending programme.
तो friends export vendor lending programme का क्या कॉन्सेप्ट होता है? तो देखिए होता क्या है कि ज़रूरी नहीं, जैसे यहाँ पर देख लीजिए एक्सपोर्टर हो गया, ठीक है, यहाँ पर मैन्युफैक्चरर हो गए। अब कई बार क्या होगा कि जो मैन्युफैक्चरर है वही एक्सपोर्टर है, मतलब कहने का एक कंपनी है, मान लेते हैं कोई भी एक एग्जांपल ले लीजिए, मान लीजिए माइक्रोमैक्स है, माइक्रोमैक्स कंपनी खुद ही जो है मतलब मोबाइल बना रही है हमारे देश में और खुद ही उसे बेच रही है एक्सपोर्टर, तो वो तो सिंपल सा टास्क हो गया कि मैन्युफैक्चरर। लेकिन कई बार कुछ एक्सपोर्टर फ्रेंड्स ऐसे होते हैं जो डिफरेंट डिफरेंट लोगों से सामान लेते हैं। मान लीजिए कि कोई एक्सपोर्टर है जिसने कार के पार्ट जो है एक्सपोर्ट करने का काम लिया हुआ है, वो खुद कुछ नहीं बनाता या बनाता भी है लेकिन खुद मान लीजिए कुछ सारी चीज़ें नहीं बनाता है, तो वो क्या करता है, कार के टायर यहाँ से लेता है, इंजन यहाँ से खरीदता है, लाइट वगैरह का वर्क इस वेंडर से लेता है, तो ये डिफरेंट डिफरेंट वेंडर से सामान लेता है, एक जगह इकट्ठा करता है और फिर उसको जहाज़ पर लाद करके एक्सपोर्ट कर देता है। तो अगर इस तरीके की सिचुएशन चल रही है तो ये जो आपके छोटे छोटे वेंडर्स हैं फ्रेंड्स, इनके भी done export vendor development lending programme, इनको भी लोन की ज़रूरत होती है। भाई जो ये मान लो एक्सपोर्टर जो था उसको तो EXIM Bank ने लोन दे दिया, EXIM Bank क्या कर रहा है, जो एक्सपोर्टर उसको लोन दे दे रहा है, लेकिन ये जो छोटे वेंडर हैं ये तो एक्सपोर्टर है नहीं, तो इनको EXIM Bank लोन नहीं देगा क्योंकि वो इंपोर्ट और एक्सपोर्ट के काम में आता है। तो उसी चीज़ के लिए export vendor development lending programme बना हुआ है फ्रेंड्स कि ये क्या करेगा EXIM Bank, इन इसको इस एक्सपोर्टर को लोन दे देगा और बदले में इस एक्सपोर्टर के ऊपर डिपेंड है वो जितना जितना चाहे इस इसी लोन में से वो इनको प्रोवाइड कर देता है ताकि ये लोग भी अपना सामान बना सके, क्योंकि भाई ये तो एक्सपोर्टर है, कार के टायर बनाने उसका सामान ही नहीं तो ये वेंडर बना करके इसको कैसे देगा, तो इसीलिए ये एक्सपोर्ट वेंडर लेंडिंग प्रोग्राम होता है फ्रेंड्स। ओके, तो ये यही इस इसमें जो बेसिकली जो टारगेट है वो यही है, E L V D B enables exporter to support vendor development ना, वेंडर डेवलपमेंट। इसमें एक्सपोर्टर एक्सपोर्टर को जो है ग्रांट कर दिया जाता है rupee loan for implementing strategic vendor development plan, है ना। स्ट्रेटेजिक मैंने वही बताया कि वो डिपेंड कितना वो स्ट्रेटजी के तहत देना चाहता है वो उसके ऊपर है, तो इसको एक्सपोर्टर जो है उसको जो है रूपी लोन दे दिया जाता है और वो बदले में स्ट्रेटजी बना करके किसको कितना लोन देना वो दे देता है अपने वेंडर्स को, ताकि उनका भी डेवलपमेंट हो सके फ्रेंड्स। ओके, उसके बाद में लाइन ऑफ क्रेडिट फ्रेंड्स, मैंने आपको EXIM Bank की लाइन ऑफ क्रेडिट के बारे में पहले ही बता दिया है, इसमें कुछ बचा हुआ नहीं है, जिसमें यही जान लीजिए कि लॉन्ग टर्म के लिए होता है, तीन से पाँच साल के लिए लिए होता है, है ना। और मैंने आपको लाइन ऑफ क्रेडिट का कॉन्सेप्ट समझा दिया था कि EXIM Bank क्या करेगा, कोई एक देश लेगा, उसको जो है ढाई सौ मिलियन डॉलर का एक लोन दे देगा, लाइन ऑफ क्रेडिट ओपन कर देगा। लाइन ऑफ क्रेडिट की वजह से वो क्या होगा, हमारे देश से सामान को एक्सपोर्ट करना शुरू कर दे, इम्पोर्ट करना शुरू कर देते हैं। अब इसमें एक दो बातें और जो जानने वाली हैं वो फ्रेंड्स, डेफर्ड पेमेंट क्रेडिट का कॉन्सेप्ट पता ही है, तीन से पाँच साल में पेमेंट हो रही है तो डेफर्ड पेमेंट है। इसमें क्या होगा, exporter get order from operating agency buyers country. अब जिस कंट्री को हम EXIM Bank ने लाइन ऑफ क्रेडिट दी है वहाँ पर कोई ना कोई एजेंसी होगी, जो कि ये काम कर रही हो कि हाँ ढाई सौ मिलियन डॉलर इंडिया से आया है, अब इसके बदले मुझे कहाँ कहाँ से सामान लेना है वो चीज़ डिसाइड करता है एजेंसी जो होती है बाहर country which is issued under line of credit of EXIM Bank. ठीक है, एक्सपोर्टर को ऑर्डर कौन देगा, तो जो हमारे देश के एक्सपोर्टर हैं उनको ऑर्डर देता है जो एजेंसी उस बाहर की कंट्री में ऑपरेट कर रही है। और EXIM Bank भी इशू करता है एक्सपोर्टर को ऑर्डर, उसमें वो बताता है कि कितनी लाइन ऑफ क्रेडिट अवेलेबल है और कौन कौन से ऑर्डर उन्हें आए हुए हैं EXIM Bank को। फिर एक्सपोर्टर को एक बार जो है एक्सपोर्टर जो उसको ऑर्डर आया किससे, बाहर की कंट्री से, जो एजेंट ने दिया, एजेंसी ने दिया, और जो letter of credit EXIM Bank की तरफ से आया हुआ उसके बेसिस पर ये क्या करेगा, प्री शिपमेंट फाइनेंस अवेलेबल करवा लेगा। ओके, प्री शिपमेंट फाइनेंस, क्योंकि भाई उसको सामान मैन्युफैक्चर करना पड़ेगा तभी तो वो भेजेगा देश में, तो उसको इस, इस सामान को बनाने के लिए, स्टोर करने के लिए पैसे चाहिए। तो ये जो EXIM Bank ने लाइन ऑफ क्रेडिट खोली है और जो उधर से विदेश से ऑर्डर आया है उसी के बेसिस पर ये जो है मैन्युफैक्चरिंग और प्रोक्योरमेंट के लिए प्री शिपमेंट है ना, प्री शिपमेंट का क्रेडिट फाइनेंस या क्रेडिट अवेलेबल करवा लेते हैं। और एक बार जो है शिपमेंट हो जाती है, मतलब सारा गुड्स बन गया और शिपमेंट हो गई, सारा सामान भेज दिया, तो वो जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो जो है सबमिट कर दिए जाते हैं जिस बैंक को, और बैंक जो है EXIM Bank को, EXIM Bank से अपना वो क्लेम कर लेता है, है ना, reimbursement claim from EXIM Bank under the line available. Okay, तो जैसे एक्सपोर्टर जो है, एक्सपोर्टर गया, उसने लाइन ऑफ क्रेडिट के बेसिस पर किसी बैंक से पैसे ले लिए और अपना सामान बनाया और सारा कुछ भेज दिया विदेश में। अब जब सामान भेज दिया तो इसके पास में बिल ऑफ लेडिंग वगैरह आ जाएगा, वो ले जाएगा इस बैंक के पास में, सबमिट कर देगा। बैंक ने तो पहले ही पैसे दे दिए हैं, लेकिन इस डॉक्यूमेंट के बेसिस पर अब ये बैंक अप्रोच करेगा EXIM Bank को और EXIM Bank से कहेगा कि सर ये पैसे अब आप मुझे पे कर दीजिए। EXIM Bank ने चूंकि लाइन ऑफ क्रेडिट खोली हुई तो EXIM Bank इसे वापस कर देगा, और अब जो देश है वो तीन से पाँच साल में धीरे धीरे करके EXIM Bank को पैसे वापस कर देगा और ये पूरी ट्रांजेक्शन कंप्लीट हो जाएगी फ्रेंड्स। ओके, तो फ्रेंड्स यही इतना था line of credit EXIM Bank का लाइन ऑफ क्रेडिट आपने समझ लिया। एक्सपोर्ट वेंडर के डेवलपमेंट प्रोग्राम में मैंने बताया कि एक्सपोर्टर को जो लोन देते हैं वो लोन जो है फर्दर छोटे छोटे वेंडर में जब बढ़ जाता है तो वही एक्सपोर्ट वेंडर डेवलपमेंट प्रोग्राम कहलाता है। उसके बाद में प्रोडक्ट लाइबिलिटी का मैंने बताया, जैसे कई बार होता नहीं है कि मैकडी के, मैकडोनल्ड के बर्गर में जो है काकरोच मिला, अब उसमें क्या होगा, हमारे देश में हम शायद ना कोर्ट में केस करें लेकिन विदेशों में कोर्ट में केस हो जाता है। मैकडी को उसके बदले में दो लाख डॉलर या जितना भी पे करना पड़ता है, तो उसका इंश्योरेंस जब प्रोवाइड करता है तो वही फ्रेंड्स प्रोडक्ट लाइबिलिटी इंश्योरेंस कहलाता है, ये EXIM Bank करता है। फिर एक्सपोर्ट मार्केटिंग फंड के बारे में मैंने बताया कि हमारी जो EXIM Bank है वो इसकी नॉमिनेटेड एजेंसी है। इसका एक्सपोर्ट मार्केटिंग फंड वन आया था ढाई सौ मिलियन डॉलर का, फंड टू आया था सैंतीस मिलियन डॉलर का, है ना। और उसके बाद में EXIM Bank थ्री ने खुद ही जो है अपने रिसोर्सेज से थ्री भी लॉन्च किया था, और इसमें इसको उनको दिया जाता है जो डेवलप्ड कंट्री में मार्केट को पेंट्रेट करके वहाँ पर अपने आप को रिटेन करने की कोशिश करते हैं, वही एक्सपोर्ट मार्केटिंग फंड होता है फ्रेंड्स। ओके, उसका हमने कंसल्टेंसी सर्विसेज, विदेश में कोई प्रोजेक्ट को स्टार्ट करना है तो वहाँ मैन पावर की ज़रूरत है, है ना, या कोई प्लान बनाना है, या कैसे जो है कौन कौन सी टेक्नोलॉजी लगेगी, कैसे कैसे क्या क्या होगा, वो पूरी जानकारी देने का काम होता है EXIM Bank का। तो ये अदर सर्विसेज थी।
प्रोजेक्ट एक्सपोर्ट में मैंने आपको बताया श्रीलंका में जो है मान लीजिए एयरपोर्ट बनना है, वो पूरा का पूरा जो कॉन्ट्रैक्ट अगर ये दिलवा दे EXIM Bank और पूरा प्रोजेक्ट कंप्लीट करवा दे तो उसे ही प्रोजेक्ट एक्सपोर्ट कहेंगे। विदेशों में अगर इन्वेस्टमेंट करना है रिसोर्सेज के लिए, कोयला वगैरह के लिए, या फिर मार्केट में मार्केट की स्ट्रेटजी को लर्न करने के लिए, तो अगर इन्वेस्टमेंट के पर्पज़ से करना है तो वो भी हेल्प करता है EXIM Bank आपका। लाइन ऑफ क्रेडिट का हमने समझ लिया अच्छे से कि कोई किसी देश को, किसी देश की सरकार को, है ना, या किसी देश की फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को, रीजनल डेवलपमेंट बैंक को, उस देश की सरकार को या किसी एंटिटी को अगर लोन दे दिया जाता है तो उसे लाइन ऑफ क्रेडिट कह देंगे फ्रेंड्स। उसके बाद में कारपोरेट बैंकिंग में रिसर्च और डेवलपमेंट के लिए लोन दे देते हैं, प्री शिपमेंट या packing credit, post shipment credit देते हैं। अगर एक्सपोर्ट एक्सपोर्ट ओरिएंटेड कंपनी है तो उसको लेंडिंग करते हैं, इंपोर्ट के लिए भी लेंडिंग कारपोरेट सर्विसेज के तहत करते हैं। उसके बाद में मैंने आपको बायर्स क्रेडिट का कॉन्सेप्ट समझा दिया था। बायर के क्रेडिट में क्या होता है, विदेश में किसी बायर को पकड़ते हैं, उसको लोन दे देते हैं और फिर अपने देश से उससे सामान एक्सपोर्ट करवाते हैं, बाद में पैसे धीरे धीरे वापस ले लेते हैं। ओके, इसमें क्या होता है, मैंने एक बात नोटिस करने वाली बताई थी, एक्सपोर्ट करने के लिए देश का सामान एक्सपोर्ट करने के लिए, देश के गुड्स को बाहर भेजने के लिए ही केवल बायर्स क्रेडिट यूज होगा, ये बात ध्यान रखना है। मिड टर्म और लॉन्ग टर्म के लिए ये फैसिलिटी होती है फ्रेंड्स। ओके, तो buyer credit, corporate banking, letter of credit, ये सारी बातें हमने यहाँ पर समझ ली। इनकी जो इनकी जो फिलॉसफी है, क्या करना चाहते हैं, इंटरनेशनल मार्केट में हमारे देश के एक्सपोर्टर के कदम जमाने की कोशिश इनकी रहती है। EXIM Bank स्टेब्लिश उन्नीस सौ इक्यासी में होता है, इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है, ये आरबीआई की सब्सिडरी है। ओके फ्रेंड्स, उसके बाद में EXIM Bank कब स्टेब्लिश हुआ था, उन्नीस सौ इक्यासी में, और इसे एक कैटलिस्ट या की प्लेयर भी कहा जाता है क्रॉस बॉर्डर ट्रेड और इन्वेस्टमेंट के लिए। Okay friends, thank you so much.